नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे मतदाताओं की जारी हुई नई सूची के बारे में। कोई भी चुनाव मतदाताओं के बिना कुछ भी नहीं है। चुनाव हो और लोकतंत्र में तो मतदाता ही करता धरता है। बिहार में भी पंचायत चुनाव का बिगुल फूक चुका है और तैयारियां भी शुरू हो चुकी है। वहीं अब पंचायत चुनाव में मतदाताओं की नई सूची जारी होने बाकी है, लेकिन बिहार में 14,66,829 नए मतदाता बनाए गए हैं। इनमें 18 से 19 साल वाले नए मतदाताओं की संख्या 4,69,175 हो गई है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय की तरफ से 1 जनवरी 2021 को 18 साल की आयु सीमा के आधार पर राज्य के मतदाताओं की अंतिम मतदाता सूची का प्रकाशन कर दिया गया है। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया है कि सीईओ द्वारा जारी सूची में कुल 14,66,829 नए मतदाताओं के नाम मतदाता सूची में शामिल किए गए हैं, जो पहली बार अपने मताधिकार का प्रयोग करने वाले हैं। ऐसे में आयोग की तरफ से अंतिम मतदाता सूची में 2,18,217 मतदाताओं का नाम भी हटा दिया गया है। अंतिम मतदाता सूची में कुल मिलाकर 271 नए थर्ड जेंडर वोटर भी शामिल किए गए हैं, जबकि सेवा मतदाताओं की संख्या में 720 की वृद्धि की गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि राज्य के सभी 243 विधानसभा क्षेत्रों में 16 दिसंबर 2020 को मतदाता सूची के प्रारूप का प्रकाशन किया गया है। आयोग की तरफ से 11 जनवरी तक मतदाताओं को नाम शामिल कराने और नाम हटाने के लिए दावा आपत्ति से संबंधित आवेदन पत्र की मांग की गई थी। अब आपको बताते हैं कि वोटरों की संख्या कितनी थी। कुल मिलाकर 14,66,829 मतदाताओं में से पुरुष वोटरों की संख्या 7,47,789 है। महिला वोटरों की संख्या 7,18,769 है। वोटर लिस्ट में लिंगानुपात 1 903, थर्ड जेंडर वोटर 271 है। वहीं कुल पंजीकृत वोटर की बात करें तो यह 16,85,046 है। वहीं वोटर लिस्ट में से हटाए गए नाम की संख्या 2,18,217 है। वहीं कुल सर्विस वोटर की संख्या 720 बताई गई है। आपको बता दें, कुछ दिनों बाद ही पंचायत चुनाव में मतदाताओं को सम्मिलित करने के लिए आयोग के निर्देश के बाद विशेष अभियान भी चलाया गया था, जिसकी शुरुआत 27 दिसंबर 2020 और 10 जनवरी 2021 को सभी विधानसभा क्षेत्रों में की गई थी। वहीं दूसरी तरफ 25 जनवरी 2021 से भारत निर्वाचन आयोग की तरफ से ई-इपिक यानी कि डिजिटल मतदाता फोटो पहचान पत्र की सुविधा मतदाताओं को दी जा रही है। ज्ञात हो, इस सुविधा का लाभ उन्हीं मतदाताओं को मिल रहा है जो 1 जनवरी 2021 के आधार पर मतदाता सूची में शामिल नए वोटरों को यूनिक मोबाइल संख्या दर्ज कराने के बाद डाउनलोड करने की सुविधा दी गई है, जिसके बाद अब जल्द ही पंचायत चुनाव का आयोजन होने वाला है। हालांकि चुनाव को लेकर समय समय पर कई तरह की जानकारियां भी आती रहती हैं। वहीं मतदाताओं की सूची अब जारी की गई है, जिसके तहत नए मतदाताओं को भी जोड़ा गया है, जिसके बाद अब चुनाव और ज्यादा दिलचस्प हो गया है। इतना ही नहीं, इलेक्शन कमीशन ने भी अब 800 मतदाताओं पर एक बूथ का गठन किए जाने की बात कही है। हाल ही में संपन्न हुए विधानसभा आम चुनाव के दौरान भारत निर्वाचन आयोग ने कोरोना को ध्यान में रखते हुए 1000 मतदाताओं पर एक बूथ का गठन किया था, जिसके बाद अब पंचायत चुनाव के लिए 2 मार्च 2021 को पंचायत आम चुनाव को लेकर सभी बूथों की सूची का अंतिम प्रकाशन होगा। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आपके अनुसार नए मतदाताओं के शामिल होने के बाद क्या वोटिंग परसेंटेज में सुधार देखने को मिलेगा या नहीं, अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।